प्यारे श्रामिक भाईयों और बहनों, किसान देश का अन्ना दाता है, तो श्रामिक और कांगार देश का राष्टर निर्मा था हर देश वासी को असीम दर्द हुआ, जब हजारों श्रामिक भाईयों और बहनों को सैकरों किलोमीटर, भूके, प्यासे, मजबूरी में पैदल घर वापस जाते देखा मुझे मालूम है कि आज भी देश के अलग-अलग कोनों में लाखोश रामिक भाईयों और बहन मुश्किल में फसे हैं और कुरोना महामारी के इस समय में घर वापस जाने के लिए इंतजार कर रहे हैं साधन और पैसा तो दूर की बात है पूरे राशन तक की व्यवस्था नहीं और नहीं लोगदान की इस घरी में काम का कोई इंतजार आए दिन जब देश के अलग-अलग फोनों से उत रही है हमारे श्रामिक भाईयों और बहनों की आवाज और फीडा को हम सब सुनते देखते हैं तो लगता है कि यह आवाज परिवार के एक सदास्य की है यह आवाज एक मा की है एक पती की है एक बेटे की है जो अपने बच्चो पत्नी मा बाप तक पहुँचना चाहता है इस पुखार ने सच मुझ हम सब का दिल छुआ है मुझे और हर साथी को यह देखकर और भी पीड़ा उती होती है कि संकत की इस घड़ी में भारत सरकार रेल मंट्राले घर वापस लौर्ट में के लिए रेल यात्र का किराया और स्पेशल चार्ज वसूल रहे है उमीद थी कि दाम में आए हजारो करोर रुपे पर पहला आदिकार हमारे वराष्ट निर्मताओ का होगा और इस पैसे का इस्तमाल अब सब को सुरक्षित और निशुल रेल यात्रा के लिए सबसे पहले किया जाएगा पीड़ा यह भी है कि ऐसा हुआ नहीं यह विकर्ट हालाच देखकर कांगरेस पार्टी ने निर्ने लिया कि हर प्रदेश में जरूरत मंद श्रामिक भाईयों और बहनों के घर लॉट्स में की रेल यात्रा का खर्च उठाएंगे मैं उमीद करती हूँ कि आप सब जल्दी से जल्दी अपने प्रियजनों के पास पहुँच पाएंगे महात्मा गांधी ने कहा था कि खुद को खोजने का सबसे अच्छा तरीका है खुद को दूसरों की सेवा में खोधो सेवा का यह संकल्प ही हमारे श्रामिक भाई और बहनों को उनके घर तक सुरक्षित वापस पहुचाने की हमारी प्रेडना है इस कर्टाव्य को हम मजबूती से निभाएंगे जैहेंट